हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो के ज़रिए आप सभी को मैं एक संदेश देना चाहता हूँ। पहले गौर से देखिए कि ये यहाँ पर जो तालाब दिखाया जा रहा है, जिस तालाब पर बतख तैर रहा है, ये जो तालाब है एक कुदरती तालाब है। जी हाँ, एक प्राकृतिक तालाब है और इस तालाब में गांव के आसपास के लोगों के जितना भी बतख है सभी जाके चढ़ते हैं, क्योंकि इस टाइप का जो कुदरती तालाब होता है इसमें बारह महीने पानी रहता है, जिस वजह से यहाँ पर मछली, छोटा मछली हो या आपका स्नेल हो या कीड़े मकोड़े जो भी हो, बतख के लिए अवेलेबल खाना होता है। और इसी वजह से आपके आसपास के लोगों का जितना भी बतख है यहाँ पर जाके जमा होते हैं, पूरा दिन भर यही रहते हैं, खाते पीते मौज मस्ती करते हैं। तो मेरा संदेश यही है कि अगर आपके घर के भी आसपास इस टाइप का प्राकृतिक तालाब, तो ये आपके लिए एक वरदान है। सिर्फ तालाब ही नहीं, अगर आसपास झरने हो या बतख चरने लायक कोई भी जगह हो जहाँ पर बतख का खाना अवेलेबल है, तो हमारे लिए ये एक वरदान है। क्योंकि देखिए, बतख पालने पर एक बतख को आपके डे वन से लेके तकरीबन पाँच से लेके छः महीने पालने तक 200 से लेके ढाई सौ के आसपास खर्चा हो ही जाता है। और अब चूजे का दाम ज़्यादा नहीं होता, आपके पैंतालीस पचास के आसपास होते हैं। बाकी खर्चा जो है वो तो खाने पर ही होता है। अगर खाने का खर्चा ना हो तब अब ज़रा सोचिए कितना फ़ायदा होगा। मेरे हिसाब से तो सौ बतख में कम से कम तीस हज़ार रुपये हम कमा सकते हैं, अगर हम फिट पर्पस एक भी पैसा खर्चा ना करें। तो इस तरह के वातावरण में तो आपके खाने के लिए एक पैसा भी खर्चा करना नहीं पड़ता, क्योंकि कुदरती खाना तो और भी बहुत अच्छा होता है बतख के लिए। बतख जानते हैं किसमें ज़्यादा प्रोटीन है, किसमें कितना न्यूट्रिशन है, कौन सा खाना उसे खाना चाहिए। तो इस टाइप का अगर माहौल आपके घर के आसपास हो तो उसका पूरा का पूरा फ़ायदा उठाइए, जितना हो सके उतना बतख आप पालिए, यकीन मानिए आपको बहुत अच्छा खासा कमाई होंगे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।